हेलो बच्चों, एक बार फिर मैं आलोक कुमार आप लोग का Alok physics class में स्वागत करता हूँ। आज हम लोग फिर अपने क्लास प्रकाश के अपवर्तन को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रकाश का प्रकीर्णन किसे कहते हैं। तो पिछले क्लासों में मैंने प्रकाश के अपवर्तन के संबंध में पढ़ा और प्रकाश का अनुप्रयोग भी मैंने पढ़ा, प्रकाश का अपवर्तन का प्रयोग भी मैंने पढ़ा, उपयोग भी मैंने पढ़ा, है ना, कि उसमें किस प्रकार क्या-क्या होता है। तो आज हम लोग जो है क्लास को अपना आगे बढ़ाएंगे और आज हम लोग नए चीज़ को सीखेंगे कि प्रकाश का प्रकीर्णन किसे कहते हैं। तो प्रकाश का प्रकीर्णन, बहुत सारे बच्चे जो है हमेशा ये समझते हैं कि आकाश का रंग नीला दिखाई पड़ना या फिर सूर्योदय के समय या सूर्यास्त के समय कि आकाश का लालिमा प्रतीत होना या खतरों के निशान के लिए लाल रंग का प्रयोग होना, लाल बल्ब का प्रयोग करते हैं, तो ये सब सब प्रकाश का अपवर्तन होता है। लेकिन सही बात यह है कि यहाँ पर प्रकाश का अपवर्तन नहीं होता है, प्रकाश का प्रकीर्णन होता है। तो आज हम लोग इसी टॉपिक्स को, छोटा सा टॉपिक्स है, इसको हम लोग आज पढ़ेंगे, समझेंगे। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक्स में जाएंगे कि lens क्या होता है, नया चीज़ हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो फिलहाल आज हम लोग इसको देखते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन किसे कहते हैं। तो इसका सरल और सहज शब्दों में एक लाइन में परिभाषा यदि मैं बोलूँ तो इस प्रकार मैं कह सकता हूँ कि प्रकाश का किसी छोटे कणों से टकराकर छिटकने की प्रक्रिया को, बिखरने की प्रक्रिया को प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। तो हम परिभाषा को लिखेंगे कि प्रकाश का प्रकाश का किसी कण, कण कैसा होना चाहिए, एकदम छोटे होने चाहिए, छोटे, है ना, कण से टकराकर टकराकर बिखरने की प्रक्रिया को, बिखरने की प्रक्रिया को, बिखरने की प्रक्रिया को प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। बिखरने की प्रक्रिया को प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। तो मान लेते हैं कि ये एक छोटा सा कण है, जब प्रकाश की किरण जब चल के आती है और इस कण पर जब पड़ती है तो प्रकाश जो है अपने चारों दिशा में छिटक जाती है, कुछ इस प्रकार वो छिटकती है।
है कि नहीं। इसी छिटकने की प्रक्रिया को हम लोग प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। तो ये छिटकना जो होता है वो एक गोलीय होता है, एक मतलब एक गोला के रूप में ये छिटकता है, स्फेरिकली जो होता है ये पूरा छिटकता है, है कि नहीं, बिखरता है, इसको हम लोग कह सकते हैं। तो इसी छिटकने की प्रक्रिया को हम लोग प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। तो सबसे पहली बात कि यहाँ पर कण का जो आकार होना चाहिए, कण का आकार कैसा होना चाहिए बच्चों? कण का आकार जो है वो प्रकाश के तरंगदैर्ध्य की कोटि की होनी चाहिए, प्रकाश के तरंगदैर्ध्य के कोटि की होनी चाहिए, तरंगदैर्ध्य के कोटि की होनी चाहिए, कोटि की होनी चाहिए। यदि ये, यदि इस कोटि का यदि कण नहीं होगा तो उससे प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होगा, है ना। हम जानते हैं कि प्रकाश का तरंगदैर्ध्य जो होता है वो बहुत कम होगा, बहुत कम होता है, तो इसका मतलब हो गया कि उस कण का आकार भी बहुत छोटी होनी चाहिए, है ना। यदि बड़े कण हम लेंगे तो उससे प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होगा, एकदम छोटा कण हमको लेना है, उसी से प्रकाश का प्रकीर्णन होगा, है ना। तो यदि अब देखिए यहाँ पर छिटकने की प्रक्रिया जो होती है वो कुछ इस प्रकार होती है, है कि नहीं। प्रकाश का किस कण से छिटकेगा तो अब उसके तरंगदैर्ध्य पर, प्रकाश के तरंगदैर्ध्य पर किस प्रकार का प्रभाव इसमें पड़ता है, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। देखिए प्रकाश का बिखराव है कि नहीं, प्रकाश का बिखराव, प्रकाश का बिखराव प्रकाश के तरंगदैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होता है, प्रकाश के तरंगदैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होता है, तरंगदैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, है ना। Scattering of light is inversely proportional to the wavelength of light, इसको हम लोग ऐसे भी कह सकते हैं। इसका मतलब हम यहाँ पे लिख देता हूँ एक बार कि प्रकाश का बिखराव, प्रकाश का बिखराव है ना, बिखराव इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा किसका, प्रकाश का तरंगदैर्ध्य का, प्रकाश का तरंगदैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इस प्रकार हम लोग जानते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट सा फार्मूला है, इसके बारे में आप लोगों को ज़्यादा समझना नहीं है, लेकिन फ़िलहाल आप लोगों को इतना ही जानना है कि प्रकाश का बिखराव सबसे ज़्यादा किसका होगा, जिसका सबसे कम तरंगदैर्ध्य होता है। तो आप जानते हैं कि प्रकाश जो होता है वो सात रंगों से मिलकर के बना होता है, है कि नहीं, आप जानते हैं, जिसमें सबसे पहला रो में जो होता है वो लाल होता है, है कि नहीं, और अंत में जो होता है वो बैंगनी होता है। आप लोग इस प्रकार जानते हैं, आप लोग सिंबल भी जानते होंगे कि बे है ना, उसके बाद बे जा नी हा पी ना ला, आप लोग पढ़ते होंगे ऐसा। तो लाल का तरंगदैर्ध्य जो होता है वो सबसे ज़्यादा होता है बच्चों, और बैगनी का तरंगदैर्ध्य जो होता है, बैगनी रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे कम होता है। हम यदि यहाँ तरंगदैर्ध्य के बारे में बात करते हैं, है कि नहीं, तो लाल का तरंगदैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है और बैगनी का तरंगदैर्ध्य सबसे कम होता है। तो आप आप लोग आप बता सकते हैं कि किस प्रकाश का, है कि नहीं, बिखराव सबसे ज़्यादा होगा। तो हम लोग ये बात जानते हैं कि प्रकाश का बिखराव, है कि नहीं, बैगनी रंग का सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि इसका तरंगदैर्ध्य कम होता है। व्युत्क्रमानुपाती आप लोग संबंधन जानते ही है क्या होता है कि इसका मतलब है कि नीचे वाला टर्म यदि छोटा होगा तो ये टर्म आपका बड़ा होगा। इस प्रकार होता है प्रकाश का तरंगदैर्ध्य होता है। तो यहाँ पर कम तरंगदैर्ध्य किसका होता है, बैगनी का, तो इसका मतलब इसका बिखराव ज़्यादा होगा। इसका तरंगदैर्ध्य क्या होता है, कम होता है, ज़्यादा होता है, इसलिए इसका बिखराव कम होगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि बैगनी, है कि नहीं, बैगनी वर्ण का, बैगनी वर्ण के प्रकाश का बिखराव, प्रकाश का बिखराव, बिखराव ज़्यादा होता है, ज़्यादा होता है, है कि नहीं, लाल वर्ण के तुलना में, लाल वर्ण के तुलना में, लाल वर्ण के तुलना में। इसका मतलब होगा कि लाल वर्ण की तुलना में बैगनी वर्ण का बिखराव ज़्यादा होता है। तो अब आप लोग इस, इसका बहुत सारा उदाहरण हमारे दैनिक जीवन में है बच्चों, तो हम लोग इसके बारे में जानेंगे, है कि नहीं। तो इसका प्रकाश के प्रकीर्णन का उदाहरण क्या-क्या होता है, प्रकाश के प्रकीर्णन का उदाहरण, चलिए हम लोग देखते हैं क्या-क्या उसका उदाहरण है, एग्जाम्पल है हमारे डेली लाइफ में इसका क्या-क्या हम लोगों को उदाहरण मिलता है। तो सबसे पहला उदाहरण होता है इसका बच्चों, देखिए कि आकाश का रंग नीला दिखाई देना, आकाश का रंग, आकाश का रंग नीला दिखाई देना, नीला दिखाई देना। तो इसको हम लोग कैसे एक्सप्लेन करते हैं इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर देखने का प्रयास करिएगा कि आकाश का रंग नीला दिखाई क्यों पड़ता है। हम जानते हैं कि दिन के समय में, दिन के समय में आकाश का रंग नीला दिखाई पड़ता है। दिन के समय में, है ना, दिन के समय में आकाश का रंग, आकाश का रंग नीला होता है, आकाश का रंग नीला होता है। और ये वो कंडीशन होता है या वो स्थिति होता है कि जिस पर सूर्य से आने वाली प्रकाश की किरण, है ना, सूर्य से आने वाली, सूर्य से आने वाली प्रकाश की किरण, सूर्य से आने वाली प्रकाश की किरण पृथ्वी पर लंबवत रूप से पड़ती है, पृथ्वी पर है ना, पृथ्वी पर लंबवत रूप से पड़ती है, पृथ्वी पर लंबवत रूप से पड़ती है, लंबवत रूप से पड़ती है। हम जानते हैं, मतलब ये हुआ कि मान लेते हैं कि ये हमारा एक पृथ्वी है, इस प्रकार आप देख पा रहे हैं, है ना, कि ये हमारा एक पृथ्वी है, देखिए, है ना, ये हमारा, हम एग्जाम्पल मान लेते हैं कि ये हमारा एक पृथ्वी है और यहाँ पर हमारा सूर्य है। थोड़ा सा आप देखिए, ये हमारा सूर्य, फोटो को देखिएगा स्पष्ट रूप से आपको समझ में आ जाएगा। ये सूर्य है और ये पृथ्वी है, नहीं। और जब इसे प्रकाश की किरणें जब आती है धरती पर पहुँचने का प्रयास करती है इस प्रकार, तो ये इसके वायुमंडल में बहुत सारे छोटे-छोटे कण मौजूद होते हैं और उन कणों से सूर्य के प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है। तो प्रकीर्णन होता है तो इसमें अब होता है क्या, इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। तो इसमें प्रकाश की किरण छिटकती है, तो इसमें प्रकाश की किरण छिटकेगी, देखिए आप देख पा रहे होंगे इसमें इस प्रकार प्रकाश की किरणें छिटकती है, कुछ इधर चल जाती है, कुछ इधर चल जाती है और कुछ प्रकाश इधर चले आती है, पृथ्वी की ओर चले आती है, इस प्रकार पृथ्वी की ओर चले आती है। तो ये वाला प्रकाश, ये वाला जो इसमें से प्रकीर्णित हुआ है, इसमें सबसे कम कोण से किसका प्रकीर्णन हुआ है, सबसे कम कोण से किसका प्रकीर्णन हुआ है। तो हम लोग जानते हैं कि ये वाला कोण देख पा रहे हैं, ये इसका प्रकाश का वास्तविक पथ है और ये प्रकीर्णित पथ है, प्रकाश का स्कैट है ना, स्कैटर्ड पाथ इसको हम लोग कहते हैं, प्रकीर्णित पथ कहते हैं इसको। ये कोण आप देख पा रहे हैं सबसे कम है, है कि नहीं, ये कोण जो होता है वो सबसे कम होता है, नहीं। और ये वाला कोण यदि हम बात करते हैं, यहाँ से ये वास्तविक पथ से जो पृथ्वी तक प्रकाश पहुँच रही है, ये वाला कोण सबसे ज़्यादा कोण है, नहीं, ये वाला जो प्रकाश की ये वाला देखेंगे, ये वाला कोण सबसे कम है और यहाँ से यहाँ तक का जो प्रकाश पृथ्वी तक पहुँच रही है वो प्रकाश का कोण सबसे ज़्यादा होता है। तो आप लोगों को मैंने कहा पहले ही कि, कि बैगनी वर्ण का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होता है और लाल वर्ण का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, आप लोगों ने जाना। तो यहाँ पर बैगनी वर्ण का प्रकीर्णन ज़्यादा होने का मतलब हो गया कि उसका प्रकीर्णन कोण ज़्यादा होता है। तो इसका मतलब है कि ये वाला जो प्रकाश जो पृथ्वी तक हमारे पास पहुँच रहा है, ये कैसा प्रकाश होगा, ये बैगनी होगा, नीला होगा। और ये जो प्रकाश जो होता है जो पृथ्वी तक पहुँचे बिना ही पुनः आकाश है ना, अंतरिक्ष की ओर प्रकीर्णित हो जाती है, वो पृथ्वी तक पहुँच ही नहीं पाती है। ये लाल वर्ण या अन्य वर्ण भी आप कह सकते हैं, ये लाल वर्ण है, ये भी लाल वर्ण है और ये अन्य वर्ण होंगे। सिर्फ बैगनी वर्ण ऐसा वर्ण है जो कि हमारे पृथ्वी तक वो पहुँच पा रहा है।
तो यही वर्ण हमारे आँख तक पहुंचेगा, हमारे आँख पर पड़ेगा। तो जो वर्ण हमारे आँख पर पड़ता है वही हमको नज़र भी आता है, है ना। तो बैंगनी वर्ण हमारे आँख में पड़ने के वजह से जैसे हम अपने सर को ऊपर की ओर उठाते हैं तो आकाश की ओर से बैंगनी रंग आती हुई प्रतीत होती है, इसीलिए मुझे ऊपर बैंगनी रंग नज़र आता है, नीला रंग नज़र आता है। तो ये सिंपल सा उदाहरण है आकाश का नीला दिखाई पड़ने का। तो बच्चों को उम्मीद है कि ये बातें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। यदि नहीं आई है तो एक बार चलिए बच्चों हम एक बार फिर से आपको लोगों को दिखाता हूँ। एक बार इधर से फोटो बना करके मैं दिखा लेता हूँ कि मान लीजिए कि ये पृथ्वी का सतह है और यहाँ पर सूर्य है हमारा, है कि नहीं, ये हमारा सूर्य है और यहाँ पर प्रकाश वायुमंडल के कोई कण मान लेते हैं मौजूद है। जब सूर्य से प्रकाश की किरणें जब इस पर पड़ती है तो इससे प्रकाश का प्रकीर्णन होगा बच्चों। तो प्रकाश का प्रकीर्णन देखिए कुछ इस प्रकार हो रहा है, इससे प्रकाश छिटक रहा है, इस प्रकार छिटक रहा है और कोई किरण जो होती है वो इससे इस प्रकार जो होती है छिटक करके धरती तक या पृथ्वी तक हम लोग कहेंगे पहुंचेगा। तो आप देख पा रहे हैं कि ये कोण सबसे कम है, ये भी कोण कम है, लेकिन ये वाला कोण सबसे ज़्यादा कोण है। तो प्रकाश का प्रकीर्णन पहले ही इसके एग्जाम्पल और उदाहरण और परिभाषा से मैंने जान चुका हूँ कि प्रकाश का प्रकीर्णन किसका ज़्यादा होता है, तो बैंगनी वर्ण का ज़्यादा होता है, पृथ्वी है ये। तो ये वाला कौन सा प्रकाश होगा, ये वायलेट कलर का प्रकाश होगा। और ये जो होगा जो सबसे कम कोण से प्रकीर्णित हो रहा है, इसका मतलब वो लाल होगा, और लाल और बैंगनी के बीच में अन्य प्रकाश ये है हमारा, तो ये भी देखें आप कम कोण से ही प्रकीर्णित हो रहा है। तो सबसे ज़्यादा कोण से प्रकीर्णित होने वाले प्रकाश बैंगनी है, तो बैंगनी वर्ण ही पृथ्वी पर पहुंचती है। आप चित्र से देख पा रहे हैं। तो हम लोग का आंख में बैंगनी वर्ण पड़ता है, जिसके वजह से आकाश मुझे नीला दिखाई पड़ता है, है ना। तो इसको आप लोग अपने कॉपी में प्रैक्टिस करके देखिए, समझने का प्रयास करिए कि हमें आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई पड़ता है। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे सूर्यास्त और सूर्योदय के समय में, है ना, आकाश का लालिमा क्यों प्रतीत होता है। तो इसमें बाबू कंडीशन है बच्चों। तो इसमें सबसे पहला क्या कंडीशन होना चाहिए कि दिन के समय में सूर्य की प्रकाश लंबवत पड़ती है, लंबवत पड़ती है। आप देखे होंगे कि गर्मी के दिनों में सूर्य जो होता है हमारे सर के ऊपर होता है, तो इसका मतलब है कि आने वाली प्रकाश की किरण लंबवत पृथ्वी पर पड़ती है। तो जब लंबवत पड़ेगी, है कि नहीं, तो ऐसी घटनाएं होती है, है ना। लेकिन शाम के समय में या सुबह के समय में ऐसी बातें नहीं होती है, है कि नहीं। दूसरा इसका प्रकाश के प्रकीर्णन का दूसरा इसका जो उदाहरण होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट बात ये चीज़ होता है। देखिए होता क्या है कि सूर्यास्त सूर्यास्त तथा सूर्योदय के समय, सूर्यास्त तथा सूर्योदय के समय के समय आकाश आकाश का रंग लाल प्रतीत होता है। आकाश का रंग लाल प्रतीत होता है। ऐसा क्यों होता है बच्चों? ये बहुत सिंपल सा उदाहरण है। यदि प्रकाश के प्रकीर्णन को आप समझते हैं तो आसानी से आप इसको समझा सकते हैं। तो इसमें कंडीशन होता है बच्चों। कंडीशन सबसे पहला क्या होता है कि देखिए, शाम और सुबह के समय में, है ना, शाम और सुबह के समय में, है ना, शाम और सुबह के समय में, है ना, प्रकाश, शाम और सुबह के समय में, है कि नहीं, सूर्य से आने वाली प्रकाश, है कि नहीं, पृथ्वी पर या पृथ्वी के वायुमंडल में, आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि पृथ्वी के वायुमंडल में तिरछी रूप से प्रवेश करती है, है कि नहीं, तिरछी रूप से प्रवेश करती है, तिरछी रूप से प्रवेश करती है, तिरछी रूप से प्रवेश करती है, है ना, तिरछी रूप से, मतलब तिरछी रूप से प्रवेश करती है। इसका मतलब यह हुआ कि सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी की सतह तक आने में पृथ्वी के वायुमंडल में बहुत अधिक दूरी उसको तय करनी पड़ती है, है कि नहीं। यदि पृथ्वी हमारा यहाँ पर है बच्चों, यदि पृथ्वी हमारा यहाँ पर है तो सूर्य यहाँ पर होगा, तिरछी प्रवेश कर रही है, आप देख पा रहे हैं, है कि नहीं। सूर्य हमारा यहाँ पर होगा, तिरछी रूप से प्रवेश करेगी, तो ये वायुमंडल है। आप एकमात्र एग्जाम्पल कर लीजिए कि पृथ्वी का वायुमंडल यही चीज़ है। तो जब सूर्य की प्रकाश जब पृथ्वी पर के वायुमंडल में जब प्रवेश करती है तो मान लेते हैं कि ये वायुमंडल के कई कणों से इसका प्रकीर्णन होता है, लेकिन यहाँ पर मैं सिर्फ एक कण आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर जब प्रकाश वायुमंडल के कण पर जब पड़ती है तो इसका प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है बच्चों। तो प्रकाश का जब प्रकीर्णन होगा तो क्या होगा, प्रकाश का प्रकीर्णन क्या होगा बच्चों? देखिए प्रकाश का प्रकीर्णन जो होगा वो इस प्रकार होगा, कुछ किरणें इधर चले जाएगी, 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 और कुछ किरणें जो होती है वो इधर चले आती है, इस प्रकार चले आएगी, है कि नहीं, इस प्रकार चले आती है, है कि नहीं, इस प्रकार चले आएगी। तो आप देख पा रहे हैं बच्चों, ये प्रकाश का वास्तविक पथ मेरा ये था बच्चों, देख पा रहे हैं ना आप, प्रकाश का वास्तविक पथ आपका ये है, ये प्रकाश का वास्तविक पथ है। मैं डॉटेड लाइन से जिसको इंडिकेट किया हूँ वो प्रकाश का वास्तविक पथ है बच्चों। तो ये वास्तविक पथ के साथ जो कोण बना रहा है, ये चीज़ आप देख पा रहे हैं, वास्तविक पथ के साथ ये जो कोण बन रहा है ये थीटा कोण है, है कि नहीं, ये कम कोण है। लेकिन वास्तविक पथ के साथ जो ये कोण बन रहा है बच्चों, ये वाला कोण, ये कोण देखिए, ये कोण देखिए, ये सब बड़े कोण है, ये कोण बड़े कोण है और ये कोण छोटे कोण है।
तो आप पहले ही पढ़ चुके हैं बच्चों, है ना। ये प्रकाश का वास्तविक पथ है, डॉटेड लाइन से जिसको मैंने दिखाया है वो प्रकाश का वास्तविक पथ है, मैंने सूर्य से आने वाली प्रकाश का वास्तविक पथ है बच्चों। तो इसका मतलब क्या हो गया कि वास्तविक पथ ये है, तो ये जो प्रकाश का प्रकीर्णन हुआ है इन कण के द्वारा, तो वास्तविक पथ के द्वारा ये वाला जो कोण बन रहा है ये कोण कम है, तो कौन सा प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है? लाल वर्ण का, आप जानते हैं। इसका मतलब है कि ये वाला कौन सा प्रकाश हो गया? लाल वर्ण होगा, है कि नहीं। और सबसे कम कौन, सबसे अधिक कौन से प्रकीर्णित कौन हो रहा है ये, तो इसका मतलब है ये बैगनी वर्ण होगा बच्चों, ये बैगनी वर्ण होगा। तो इसका मतलब क्या हो गया कि बैगनी वर्ण से, बैगनी वर्ण जो होता है वो अधिक कोण से प्रकीर्णित होती है। इसका मतलब है कि शाम के समय में ये बैगनी वर्ण किसी कण से टकरा करके पुनः अंतरिक्ष की ओर चले जाती है, लेकिन लाल वर्ण जो होता है वो कम कोण से प्रकीर्णित होकर के हमारे धरती तक पहुंच जाती है। तो धरती तक जो पहुंचती है हमारा वर्ण, हमको आंख में कौन सा रंग पड़ेगा? लाल वर्ण पड़ेगा, जिसके वजह से हम जब आंख उठा करके आकाश की ओर देखता हूँ तो ये लाल वर्ण हमारे आंख पर पड़ती है, जिसके वजह से हमको पृथ्वी ये वायुमंडल लाल रंग की नजर आती है बच्चों। तो ये सरल एक उदाहरण है, आप लोग इसको देख सकते हैं। एक बातें आप यहाँ पर बोल सकते हैं कि मैंने वास्तविक पथ को ये क्यों नहीं लिया? नहीं बच्चों, ये वास्तविक पथ नहीं है, इसका रास्ता ये चीज़ है, और रास्ता के साथ जो द्वारा बनाया गया कोण है वो ना ये चीज़ होगा। इस कोण को ले लेंगे तो ये एंटी उल्टा कोण हो जाएगा, ये कोण उल्टा हो जाएगा, मतलब 180 डिग्री से पीछे हमको जाना पड़ेगा इस कोण के लिए। ये वास्तविक पथ है तो ये कोण हमारा होगा। तो इस बात को समझना होगा बच्चों आप लोग को, है कि नहीं। लेकिन लंबवत से पड़ रही थी तो लंबवत ये सीधा कोण था, तो इसको थोड़ा सा समझना होगा, इसको थोड़ा सा समझिए, उसके बाद हम लोग चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो और भी बातें होती है बच्चों कि खतरे के निशान के लिए सिर्फ लाल रंग का प्रयोग हम लोग क्यों करते हैं? खतरे के निशान के लिए लाल रंग का प्रयोग क्यों किया जाता है? खतरे के निशान के लिए लाल वर्ण का प्रयोग क्यों किया जाता है, या लाल रंग का प्रयोग क्यों किया जाता है? लाल रंग का प्रयोग क्यों किया जाता है, प्रयोग क्यों किया जाता है? तो अब आप लोगों को जो है इसका जानकारी हो गया होगा कि खतरे के निशान के लिए लाल रंग का प्रयोग क्यों किया जाता है, क्योंकि लाल वर्ण का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। आप देख पा रहे हैं कि सब इसका प्रकीर्णन कोण कम होता है। जब वो रास्ता से मान लीजिए कि बहुत अधिक दूरी से आएगी तो कि हम लोग के जो वायुमंडल में छोटे-छोटे कण होते हैं उसे प्रकाश का प्रकीर्णन होगा, तो बैगनी वर्ण का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होता है। तो मान लीजिए कि पहला कण यहाँ पर है जिससे ये विभिन्न प्रकार का प्रकीर्णन हुआ इस प्रकार, और ये लाल वर्ण आपका आगे बढ़ गया, है कि नहीं, क्योंकि इसका प्रकीर्णन सबसे कम कौन से होता है, ये अन्य वर्ण था, ये लाल वर्ण था। पुनः जब यह वायुमंडल के आगे जब जाएगी तो किसी दूसरे कण से टकराएगी तो और भी रंग वो ये अल है कि नहीं, जो वर्ण होंगे वो भी कम कोण से प्रकीर्णित होकर के पुनः आगे बढ़ जाएगी, पुनः फिर दूसरे कण से टकराएगा, पुनः कम कोण से प्रकीर्णित होकर पुनः आगे बढ़ जाएगी। तो इस प्रकार हल्का इसका रास्ता में डेविएट होता है, ज़्यादा डेविएशन इसका पथ में होता नहीं है, विचलन ज़्यादा होता नहीं है, क्योंकि ये कम कोण से प्रकीर्णित होती है। तो कम कोण के प्रकीर्णन से होते होते ये लंबी दूरी तक तय कर लेती है। लेकिन अन्य वर्ण जो होते हैं वो अत्यधिक कोण से प्रकीर्णित होने की वजह से वो अपने मार्ग से बहुत ज़्यादा कोण से भटक जाते हैं, जिसके वजह से वो हमारे पास पहुंच नहीं पाता है। लेकिन लाल वर्ण का प्रकीर्णन सबसे कम कोण से होने की वजह से वो हल्का हल्का प्रत्येक कण से, है ना, कम कम कोण से डेविएट होते हुए, विचलित होते हुए वो हमारे आँख तक पहुंच जाती है। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि लाल वर्ण खतरे के लिए निशान का प्रयोग क्यों किया जाता है, क्योंकि लाल वर्ण का प्रकीर्णन सबसे कम होने की वजह से ये लंबी दूरी तक तय कर सकती है, है ना। इसीलिए हम लोग लाल वर्ण का प्रयोग खतरे के निशान के लिए करते हैं बच्चों। तो ये ये दो चार ऐसे ही था। तो अपवर्तन के संबंध में जो भी तरह की घटना की व्याख्या मैंने किया, तो ये चीज़ आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा, इंटरेस्टिंग क्लास भी लगा होगा बच्चों, है ना। तो ये क्लास आज इतना ही यहीं पे समाप्त होता है, है ना, प्रकाश का अपवर्तन। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक्स बच्चों शुरू करेंगे, lens, है कि नहीं। lens क्या होता है तो हम लोग जानते हैं। कुछ बच्चे इसको भी समझ जाते हैं कि आकाश तारों का टिमटिमाना भी प्रकाश का प्रकीर्णन होता है। नहीं, तारों का टिमटिमाना जो होता है वो प्रकाश का अपवर्तन के वजह से होता है बच्चों, है कि नहीं। इसको अच्छी तरह से समझिएगा, है कि नहीं। प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण जो होती है, सिर्फ आकाश का रंग नीला दिखाई पड़ना, है ना, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय में लालिमा दिखाई पड़ना, खतरे के निशान के लिए, है ना, लाल रंग का प्रयोग करना, समुद्र का नीला दिखाई पड़ना, है कि नहीं। ये सारा जो फेनोमिना जो हम लोग देख पा रहे हैं वो सब scattering of light होता है। आप लोग कभी कभी समुद्र गए होंगे तो समुद्र का, है ना, दिन के समय में समुद्र का पानी आप लोगों को नीला दिखाई पड़ता है, है ना। हम लोग का कहते हैं कि नीला समुद्र होता है, तो नीला वो क्यों नजर आता है, वो भी प्रकाश का प्रकीर्णन के ही वजह से होता है बच्चों। तो ये सारी घटना के बारे में हम लोगों ने जाना। तो अब इसमें किसी प्रकार का यदि आप लोगों को डाउट है तो आप लोग मुझे कमेंट में करके ज़रूर बताइए, है ना। तो चलिए फ़िलहाल आज हम लोग lens लेसन आज ज़्यादा होगा नहीं, लेकिन फ़िलहाल हम इसको जहाँ तक हो पाएगा उसको हम लोग आज कवर करते हैं। तो lens आज हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि lens कितने प्रकार के होते हैं, है कि नहीं। देखिए सबसे पहले lens का डेफिनेशन क्या होता है कि देखिए lens किसी पारदर्शी पदार्थ से, lens किसी गोलीय पारदर्शी पदार्थ, है ना, किसी गोलीय पारदर्शी पदार्थ का, lens किसी गोलीय पारदर्शी पदार्थ का वह टुकड़ा होता है, वह टुकड़ा होता है जिसका कम से कम, जिसका कम से कम कम से कम एक भाग वक्र हो, एक भाग वक्र हो lens कहलाता है। एक भाग वक्र हो lens कहलाता है बच्चों, है ना। देखिए lens किसी गोलीय पारदर्शी पदार्थ का वह टुकड़ा होता है जिसका कम से कम एक भाग वक्र होना चाहिए बच्चों, है ना। तो चलिए इसके बारे में हम लोग जानते हैं। देखिए lens मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। lens मुख्यतः, lens मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन होते हैं, है ना। पहला को हम लोग कहते हैं उत्तल lens, उत्तल lens जिस, है ना, जिसको हम लोग कॉन्वेक्स lens भी कहते हैं, इसको हम लोग कॉन्वेक्स lens भी कहते हैं, है ना। दूसरा नंबर में होता है अवतल lens, अवतल lens जिसको हम लोग कॉनकेव lens कहते हैं, कॉनकेव lens कहते हैं। तो ये दो प्रकार के lens होते हैं। तो हम लोग बारी बारी पढ़ेंगे कि उत्तल lens क्या होते हैं। देखिए उत्तल lens क्या होते हैं, है ना। देखिए वैसा lens, देखिए वैसा lens जिसका परा, है ना, अपवर्तक सतह, यहाँ पे परावर्तक नहीं होगा बच्चों, यहाँ पे परावर्तक सतह नहीं होके यहाँ पर अपवर्तक होगा, क्योंकि यहाँ पर प्रकाश का अपवर्तन होगा, है ना। जिसका अपवर्तक सतह उभरा हो, जिसका अपवर्तक सतह उभरा हो उसे उत्तल lens कहते हैं, है ना, उसे उत्तल lens कहते हैं। तो उत्तल lens किसको हम लोग कहते हैं, ये बात आपको समझ में आ गया होगा। इसको फोटो के माध्यम से मैं भी आपको बता देता हूँ। तो ये देखिए एक उत्तल lens है, इस प्रकार इसका दोनों पार्ट देखिए आपका उभरा हुआ होता है, है कि नहीं। हम लोग आ, आगे देखेंगे कि ये एक दो गोले का, गोला का भाग भी होता है, नहीं, ये गोला का भाग होता है, दो गोला होता है, है ना। देखते हैं उसका बनावट कैसे होगा, आगे हम लोग पढ़ेंगे। दूसरा नंबर में उसके क्या होता है, अवतल lens. अवतल lens किसको कहते हैं, अवतल lens किसको कहते हैं, देखिए बच्चों, देखिए वैसा lens, है ना, वैसा lens जिसका अपवर्तक सतह, वैसा lens जिसका अपवर्तक सतह सतह धसा हुआ हो, धसा हो, है ना, धसा हो, उसे क्या कहते हैं, उसे अवतल lens कहते हैं, उसे अवतल lens कहते हैं, उसे अवतल lens कहते हैं। वैसा lens जिसका अपवर्तक सतह क्या होता है, धंसा हुआ होता है, उसको हम लोग अवतल lens कहते हैं। हम लोग चलिए नेक्स्ट पेज में हम लोग देखेंगे अवतल lens. देखिए अवतल lens किस प्रकार होगा। देखिए अवतल lens कुछ इस प्रकार होता है, एक सतह इस प्रकार होगा, एक सतह इस प्रकार होगा, है ना। देखिए दोनों सतह इसका क्या है, धंसा हुआ है, है ना। तो इसको हम लोग अवतल lens कहते हैं। अब lens का बनावट किस प्रकार होता है देख पा रहे हैं। मान लेते हैं कि ये आपका एक गोला है, ठीक है ना, एक पारदर्शी गोला है और ये दूसरा गोला है, आप देख पा रहे हैं। तो ये दोनों के जो है ना ओवरलैपिंग जो पार्ट होते हैं उसको काट करके बाहर निकाल लिया जाता है। इस पार्ट को जो है ना ओवरलैपिंग पार्ट जो है इसको हम लोग काट करके बाहर निकाल लेते हैं। तो यह मेरा उत्तल lens बन जाता है, ये मेरा उत्तल lens बन जाता है। और यहाँ पर भी एक देख पा रहे हैं, यहाँ एक गोला है, है ना, यहाँ पर भी एक गोला है इस प्रकार। इसके भी जो होता है ना ये ओवरलैप तो नहीं कर रहा है, लेकिन इस दोनों भाग को हम लोग कॉन्साइड कर देते हैं, मिला देते हैं आपस में। तो ये जो पार्ट हमको जो प्राप्त हो रहा है ये मेरा कौन सा पार्ट होगा, है ना। इसके बीच में भी, इसके बीच में हवा भरा हुआ नहीं रहता है, लेकिन ये नहीं समझिएगा कि ये एक हॉलो है, खो खोखला नहीं है, ये खोखला नहीं है। इसके बीच में क्या भर दिया जाता है, है ना, इस दोनों गोला के है ना सेम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के मटेरियल को डाल दिया जाता है, है ना। अपवर्तनांक जो गोला जिस अपवर्तनांक पारदर्शी पदार्थ का बना होता उसी पदार्थ का सेम अपवर्तनांक वाले पदार्थ को बीच में डाल करके इसको ठोस बना दिया जाता है, है ना। मेरे पास lens है, हम आप लोगों को किसी दिन क्लास में दिखाएंगे, है ना, lens क्या होता है। मेरे पास हर तरह के प्रैक्टिकल करने का सामग्री भी है, है ना। हो सकता है कि मैं एक प्रैक्टिकल का lens का, मिरर का एक प्रैक्टिकल का आप लोगों को वीडियो बनाऊं, है ना, और उस वीडियो को मैं ज़रूर शेयर करूंगा, आपको बताऊंगा। तो ये आपका क्या है, उत्तल lens है और अवतल lens है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग जानेंगे कि lens के विभिन्न भाग कौन-कौन से होते हैं। चलिए देखिए lens के विभिन्न भाग कौन-कौन से होते हैं। lens के विभिन्न भाग, है ना, lens के विभिन्न भाग कौन-कौन से होते हैं। चलिए बच्चों हम लोग देखते हैं, आगे बढ़ेंगे। तो पहले हम फोटो ही बनाते हैं, उसके बाद हम बताएंगे कि lens के विभिन्न भाग कौन-कौन होते हैं। तो ये मेरा उत्तल lens है बच्चों और ये मेरा अवतल lens है बच्चों। ये उत्तल lens है, ये अवतल lens है मेरे पास। देखिए ये इसका क्या होगा आप लोग खुद जानते होंगे, ये इसका मुख्य अक्ष है, ये भी इसका क्या होगा, मुख्य अक्ष है, है ना। ये जो होगा इसका क्या होगा, ये क्या होगा, इसका ऑप्टिकल सेंटर होता है, है कि नहीं। इसको हम लोग प्रकाशिक केंद्र कहा जाता है, इसको हम लोग ओ से इंडिकेट करते हैं। वहाँ पर ध-, ध्रुव है, दर्पण में हम लोग ध्रुव से इंडिकेट किए थे, पी से इंडिकेट करते हैं, लेकिन यहाँ पर ये प्रकाशिक केंद्र है, ऑप्टिकल सेंटर है, इसीलिए इसको हम लोग ओ से इंडिकेट करते हैं बच्चों। ये इसका फोकस होगा, दो गो फोकस होता है इसका, एक फोकस इधर होगा एक फोकस इधर होता है, इसका दो गो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, वक्रता त्रिज्या होती है। ये सी यहाँ पर भी होगा बच्चों, इसका सी यहाँ पर भी होगा। इसी प्रकार इसमें भी होता है, इसमें भी एक फोकस एफ यहाँ पर पाया जाता है, एक फोकस एफ यहाँ पर पाया जाता है, एक सी यहाँ पर होता है, एक सी यहाँ पर होता है। और इसके जो ये जो चौड़ाई आप लोग देख रहे हैं, है कि नहीं, इसको हम लोग द्वारक कहते हैं, अपर्चर कहते हैं इसको। इस प्रकार ये अपर्चर है, है ना। तो सबसे पहला इसका कौन कौन सा भाग मैंने आपको दिखाया, सबसे पहले इसका भाग आप लोगों ने देखा है ना, इसका भाग देखा प्रकाशिक केंद्र देखा, उसके बाद मुख्य फोकस देखा, उसके बाद वक्रता केंद्र देखा, द्वारक देखा, मुख्य अक्ष देखा। तो हम लोग चलिए आगे बढ़ते हैं और सब इसके बारे में एक एक टॉपिक्स को हम लोग समझते हैं कि कौन क्या क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर लिखते हैं कि प्रकाशिक केंद्र का डेफिनेशन क्या होता है, हम लोग उसके बारे में जानेंगे। प्रकाशिक केंद्र क्या होता है, प्रकाशिक केंद्र क्या होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं, जिसको हम लोग ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं, प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। तो आप लोग जानते हैं कि बच्चों कि जब lens में प्रकाश की किरणें जब पड़ती है तो प्रकाश का अपवर्तन होता है, प्रकाश मुड़ती है, चाहे वो मुख अक्ष की ओर मुड़े, चाहे वो मुख अक्ष से बाहर की ओर जाए, लेकिन वो प्रकाश मुड़ती है। किस प्रकार मुड़ेगी, इस प्रकार हम लोग जानते हैं कि यदि ये lens है तो जब प्रकाश की किरणें जब यहाँ पर पड़ती है तो वो इस प्रकार मुड़ेगी, नहीं तो उत्तल lens में दूर जाती है, उत्तल lens में इस प्रकार मुड़ती है, और अवतल lens में जब प्रकाश की किरणें इस प्रकार पड़ती है तो वो इधर चले जाती है, दूर चले जाती है। तो दो है ना, ये जो आपका देख रहे हैं प्रकाशिक केंद्र एक lens में पाए जाने वाला एक ऐसा बिंदु है जहां से प्रकाश का अपवर्तन तो होता है लेकिन प्रकाश का विचलन नहीं होता है, मतलब प्रकाश मुड़ती नहीं है। आप देख पा रहे होंगे इस फोटो में तो प्रकाश किस रास्ता में जा रहा था, प्रकाश इधर जा रहा था, जैसे ही वो lens पर आपतित हुआ वो बेंड हो गया, मुड़ गया वो इस दिशा में नहीं। लेकिन यहाँ से यदि ये एक ऐसा बिंदु है, है कि नहीं, प्रकाशिक केंद्र एक ऐसा बिंदु है जिससे यदि प्रकाश का अपवर्तन होगा लेकिन विचलन नहीं होगा, प्रकाश अपने मार्ग से भटकेगा नहीं, इधर उधर नहीं जाएगा। तो इसको हम लोग ऐसा लिखते हैं। कभी-कभी लिखा ले इसका परिभाषा है ना बता दिया जाता है कि दर्पण के या lens के मुख्य है ना मूल बिंदु को या मध्य बिंदु को हम लोग प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। ठीक है, है ना, ये परिभाषा भी लगभग सही है लेकिन सटीक नहीं है। सटीक इसका परिभाषा ये होगा कि lens में पाए जाने वाला वैसा बिंदु जहां से प्रकाश बिना विचलित हुए अपवर्तित हो जाती है, उस बिंदु को हम लोग है ना प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। तो इसका हम लोग परिभाषा लिख देते हैं। देखिए lens का वह बिंदु, यह है ना, lens का वह बिंदु, lens का वह बिंदु जहां से जहाँ से प्रकाश बिना विचलित हुए, जहाँ से प्रकाश बिना विचलित हुए, जहाँ से प्रकाश बिना विचलित हुए क्या हो जाती है, अपवर्तित हो जाती है, अपवर्तित हो जाती है, है ना, अपवर्तित हो जाती है। उस बिंदु को, उस बिंदु को उस lens का, उस बिंदु को उस lens का प्रकाशिक केंद्र कहा जाता है, प्रकाशिक केंद्र कहा जाता है, प्रकाशिक केंद्र कहा जाता है। इसे, इसे ओ से सूचित किया जाता है, इसे ओ से सूचित किया जाता है, इसे ओ से सूचित किया जाता है बच्चों। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसका दूसरा परिभाषा हम लोग देखेंगे, है ना। दूसरा परिभाषा क्या होगा, देखिए इसका दूसरा परिभाषा हो गया वक्रता केंद्र किसको हम लोग कहते हैं, वक्रता केंद्र किसको कहते हैं, जिसको हम लोग ऑप्टिकल सेंटर भी, सॉरी सेंटर ऑफ कर्वेचर कहा जाता है। इसको सेंटर ऑफ, इसको हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं, है कि नहीं, सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं। तो किसको कहते हैं, देखिए lens जिस गोले का भाग होता है, lens जिस गोले का, गोले का भाग होता है, lens जिस गोले का भाग होता है उस गोला के, है ना, उस गोला के केंद्र को, है ना, उस गोला के केंद्र को वक्रता केंद्र कहते हैं, वक्रता केंद्र कहते हैं, है ना। गोला है ना, lens जिस गोले का भाग होता है उस गोला के केंद्र को वक्रता केंद्र कहते हैं। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि उत्तल, उत्तल lens इस प्रकार होता है हमारा, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, एक कंप्लीट हम लोग क्या करेंगे, स्फीयर हम लोग ड्रॉ कर देंगे। इस प्रकार कंप्लीट स्फीयर ड्रॉ करते हैं। इस प्रकार इधर से भी एक स्फीयर ड्रॉ होगा, देखिए बच्चों इस प्रकार भी स्फीयर ड्रॉ होगा, है ना। तो इसका कोई ना कोई सेंटर होगा बच्चों। ये गोला है यहाँ पर मेरे पास, तो इसका सेंटर इधर होगा, ये गोला है बच्चों तो इसका सेंटर इधर होगा। तो इसका मतलब है कि इसमें दो वक्रता केंद्र पाए जाती है, है कि नहीं। हम लोग अवतल lens में भी देखेंगे, देखिए इस प्रकार इसको भी हम लोग क्या करेंगे, कंप्लीट स्फीयर ड्रॉ करेंगे बच्चों। इस प्रकार कंप्लीट स्फीयर ड्रॉ करते हैं, इसमें भी हम लोग कंप्लीट स्फीयर ड्रॉ करेंगे बच्चों।
देखिए इसका भी एक सेंटर होगा, यहाँ पर भी एक सेंटर होगा, इसको हम लोग सी कहेंगे, इसको भी हम लोग सी कहेंगे। तो ये हो गया वक्रता केंद्र, है ना। एक बार फिर किसे कहते हैं वक्रता केंद्र, आप लोग को याद हो गया होगा कि lens है कि नहीं, जिस गोले का भाग होता है उस गोला के केंद्र को हम लोग वक्रता केंद्र कहते हैं बच्चों। तो चलिए हम लोग आगे पढ़ते हैं और जानेंगे कि मुख्य फोकस किसको कहते हैं, मुख्य फोकस किसे कहते हैं। तो चलिए हम लोग जानते हैं मुख्य फोकस किसको कहते हैं, मुख्य फोकस किसे कहते हैं। देखिए मुख्य फोकस, मुख्य फोकस किसको कहते हैं, मुख्य फोकस क्या होता है, तो जस्ट परिभाषा जो है उसी प्रकार होगा कि अनंत से आने वाली प्रकाश की किरण, है कि नहीं। देखिए अनंत से, अनंत से या अनंत से या किसी बिंदु वस्तु से, है ना, या किसी बिंदु वस्तु से या किसी वस्तु से आने वाली, है ना, किसी वस्तु से आने वाली, अनंत से या किसी वस्तु से आने वाली, आने वाली प्रकाश की किरण, प्रकाश की किरण, प्रकाश की किरण जो मुख्य अक्ष के समानांतर चलकर, है ना, जो मुख्य अक्ष के, जो मुख्य अक्ष के समानांतर चलकर, है ना, lens पर, lens पर आपतित होती है, lens पर आपतित होती है, आपतित होती है। lens से अपवर्तित होने के बाद, lens से अपवर्तित होने के बाद, अपवर्तित होने के बाद, है ना, यह मुख्य अक्ष को, यह मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर, है ना, या मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है, जिस बिंदु पर काटती है या काटती हुई प्रतीत होती है, या काटती हुई प्रतीत होती है, जिस बिंदु पर काटती है या काटती हुई प्रतीत होती है, है ना, मुख्य अक्ष के उस बिंदु को, मुख्य अक्ष के उस बिंदु को, उस बिंदु को उस lens का मुख्य अक्ष के उस बिंदु को, है ना, उस lens का मुख्य फोकस कहते हैं, मुख्य फोकस कहते हैं। आप लोग समझ में आ गया होगा बच्चों मैंने क्या कहा कि देखिए अनंत से या किसी वस्तु से आने वाली प्रकाश की किरण जो मुख्य अक्ष के समानांतर चलकर lens पर आपतित होती है, lens से अपवर्तित होने के बाद यह मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है या काटती हुई प्रतीत होती है, मुख्य अक्ष के उस बिंदु को उस lens का मुख्य फोकस कहते हैं। तो सबसे पहले हम उत्तल lens में देखते हैं। उत्तल lens में कुछ इस प्रकार होगा। देखिए ये इसका द्वारक है, ये इसका मुख्य अक्ष है, और मान लेते हैं कि किसी कोई वस्तु से प्रकाश की चलते हुए आ रही है मुख्य अक्ष के समानांतर, मुख्य अक्ष के समांतर है, है कि नहीं। और lens से अपवर्तन के बाद वो मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काटेगी, ये देखिए जिस बिंदु पर काटती है तो इस बिंदु पर काट रही है, तो इसको हम लोग एफ कहेंगे, मुख्य फोकस कहेंगे, है कि नहीं। लेकिन वही बात यदि हम लोग अवतल lens में करते हैं तो इसकी जरा सा प्रॉपर्टीज उल्टा हो जाती है, क्योंकि ये वास्तविक रूप से काट रही है उत्तल lens में, तो अवतल lens में ये कटती हुई प्रतीत होती है, है ना। अवतल lens में ये कटती हुई प्रतीत होती है। इसका मुख्य अक्ष है, मुख्य अक्ष के किसी वस्तु से या अनंत से या, है ना, प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समांतर चलते हुए आ रही है और lens पर आपतित हो रही है बच्चों, है कि नहीं। तो ये जो होती है वो डाइवर्ट हो जाती है, इस प्रकार हो जाती है। तो इस किरण को जब हम लोग पीछे की ओर बढ़ाते हैं तो ये मुख्य अक्ष को किसी बिंदु पर काटती हुई प्रतीत होती है, है कि नहीं। तो जिस बिंदु पर काटती हुई प्रतीत होती है उस बिंदु को हम लोग क्या कहते हैं, उस lens का मुख्य फोकस कहते हैं। तो मुख्य फोकस का आप लोग को कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि उत्तल lens में जब मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरणें चल के आएगी तो ये वास्तविक रूप से काट रही है मुख्य अक्ष को, लेकिन ये आभासी रूप से काट रही है, ये काल्पनिक रूप से काटती है, है ना। तो इसका मतलब है कि इसमें काटती है और ये काटती हुई प्रतीत होती है, है ना। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। द्वारक हम लोग देखेंगे कि द्वारक किसको कहते हैं। द्वारक जिसको हम लोग अपर्चर कहते हैं बच्चों, इसको हम लोग क्या कहते हैं, अपर्चर कहते हैं। हाँ, मुख्य फोकस का हम मैंने लिखने भूल गया था, उसका इंग्लिश वर्ड होता है प्रिंसिपल फोकस, है कि नहीं। उसको हम लोग कहते हैं प्रिंसिपल फोकस कहते हैं और अपर्चर कहते हैं। देखिए lens के अपवर्तक सतह की चौड़ाई को, है ना, lens के अपवर्तक सतह की चौड़ाई को, है ना, lens के अपवर्तक सतह की चौड़ाई को अपवर्तक सतह की चौड़ाई को, है ना, को उस lens का द्वारक कहा जाता है, उस lens का द्वारक कहा जाता है, उस lens का द्वारक कहा जाता है, अपर्चर कहा जाता है, है ना। तो हम लोग देखते हैं उत्तल lens में जनरली हम लोग ऐसे करके बनाते हैं। देखिए उत्तल lens ये चीज़ है, तो ये चीज़ हम लोग डाल देते हैं, है कि नहीं, ये चीज़ इसका द्वारक होता है, है ना। अवतल lens में भी हम लोग कुछ इस प्रकार डाल देते हैं, ये अवतल lens है, है कि नहीं, इस प्रकार डाल देते हैं, तो ये क्या होता है, उसका द्वारक होता है, अपर्चर होता है। तो प्रकाश की किरणें जो होती है इसी द्वारक से अपर, अपवर्तित होती है, है कि नहीं। प्रकाश की किरणें जब इसमें आपतित होगी तो इस द्वारक तक जाएगी, उसके बाद वो बेंड होती है, उसी के बाद वो मुड़ती है बच्चों। तो lens का आज इतना ही हम लोग क्लास रहने देंगे बच्चों, है ना। हम लोग नेक्स्ट क्लास में आगे में lens के बारे में हम लोग जितना भी चीज़ है हम लोग सब एक्सप्लेन करेंगे। हाँ बच्चों, एक बात मुझे कहना है कि ये क्लास आप लोगों को इंटरेस्टिंग लग रहा है या नहीं लग रहा है, ये मैं जान नहीं पा रहा हूँ। तो आप लोग जो है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये क्लास आप लोगों को कैसा लग रहा है बच्चों। यदि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो रहा है, आप लोग नहीं समझ पा रहे हैं, तो मुझे ज़रूर इस बात की सूचना दीजिए। मैं कहाँ, मैं उस टॉपिक्स को ज़रूर एक्सप्लेन करूँगा। उसके लिए मैं एक नया वीडियो चाहे बनाना पड़े उसके लिए मैं एक वीडियो बना लूँगा, लेकिन फिर भी आप लोग ज़रूर मुझे बोलिए कि आप लोगों को कहाँ पे दिक्कत आ रही है। तो इसको इग्नोर मत करिए। आपने जो नहीं सीखा है, जो आप लोगों को नहीं समझ में आया है बात, उसको आप लोग इग्नोर नहीं करिए, उसको पूछिए। मैं ज़रूर उसका वीडियो आप लोगों को बना करके दूंगा, या फिर नोट्स आप लोगों को मैं किसी तरह दे दूंगा, प्रीफर कर दूंगा, आप लोगों के तक पहुंचा दूंगा। तो फिलहाल इतना ही मैं बोल करके आज मैं वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। जो इस चैनल पर जो बच्चे नए हैं, जो आज पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, मुझे उनसे बच्चों से निवेदन है कि वो पहले के सभी वीडियो को देख करके इस वीडियो को आए, तब आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आएगा। और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाइए जिसे इसकी सख्त ज़रूरत है। वैसे बच्चे हम लोगों के भारत में बहुत ऐसे बच्चे हैं जिसे है ना सही ढंग से पढ़ाई नहीं कर पाते हैं बच्चों, स्कूल नहीं जा पाते हैं, उसे सही शिक्षा नहीं मिल पाती है, सही ज्ञान नहीं मिल पाता है, सही शिक्षक के संगत में नहीं आ पाते हैं। तो उन बच्चों तक ये वीडियो आप ज़रूर पहुंचाइए, तो ताकि वो भी एक समाज के साथ जुड़ सके, आप लोग की तरह वो आगे बढ़ सके। तो आज इतने ही बोल करके मैं इस वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। Thank you बच्चों, आप लोग खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और इसी तरह पढ़ते रहें। आप लोगों का ईश्वर और मेरी दुआ से आप लोग ज़रूर अपने लक्ष्य में कामयाब होंगे। आप लोग मैट्रिक परीक्षा में ज़रूर फर्स्ट डिवीज़न से पास होंगे, अच्छे परसेंटेज आप लोग लाएंगे, ये मेरा शुभकामना आप लोगों के साथ है। धन्यवाद।